है कि विभार में बाहर है है नितिस्य कुमार है और कि सरकार है यहां गड़ीब का पुरा हाल है लहां कि दिखाना अपया कि पूश्वीर रहें अभी हम ऊशको पंचायट में नतिस्थ कुमार है देख भी है यह और कुशीर परकाय तेजस्वी आदो और यहां के लोग का क्या हाल है उसको मैं तस्वीरों में दिखाएंगा उसके पहले आप पब्लिक लाइब के साथ बने रहे हमारे साथ जूड़ चुक है देख लिए तस्वीरों में बहुत सारे महिला और जूड़ चुक है हम खबरों में आगे ले चलते हैं आपको बताते चले की एक बिट्टू राय जिनका नाम है उनके एक लड़का का हत्या हो जाता है पिछले तीन दिन पहले और यहां के जो लोग है चुकी गरीब परिवार से जुड़े हैं और यहां के जो प्रसासनी का अधिकारी है गंगाविरिश्थाना के अंतरगती अरिया पड़ता ह है वहां के पुलिस अधिकारी आज तक संग्यान लेने तक नहीं आए हम यहां के लोगों से पूछेंगे कि आखिर क्या हुआ था माजरा क्या था कैसे उनकी हत्या हुई और इस हत्या में कौन-कौन सामिल है आए इधर आप अपना नाम बता है बट्टे राय जो हत्या अधिकारी के लिए आप बार्ण के रखा राम नात्राय मुख्या इसा भुमाना करें उल्टे अधिकारी के पैसा हुंका देये में हालाईया के है जू तारी के हतिया के लिए अधिया के लिए पास्टर ने सब घाड़े लेने परसाथन हो रहा है गड़ी परिवारती उसका कितना दिन हो गया एक फाईया की होगा है तीन तारी के होगा है तीन तारी के लिए फाई होगा है कि अच्छा कैसे आप कह सकते कि हत्या हुई है मतलब तीन बार जान से मारने की धंकी दी गई अब बार के रख ले रहा है दू लगा गया बच्छी आगे पोता है उसका कुछ नहीं कर दिया तो लोग को एक साथ पकड़ा गया तो उसमें दोसी आपके लड़का के बन पाया आपका लड़का तो उनके हां काम कर रहा था तो उसका भीर से काम छोड़ के अपन अल्लग मतलब अपना रोजगार करने का सोचा तो इसका हत्या कर दिया गया और लोग हमारे बीच जूट चुके हैं आप अपना नाम बताएं तो तो उसका दू छोड़के अपना दून अपने के कारबार सुरू कर दिया दो उसका पहला राग इंथ दूनिया कि ज्खल किया अपना पहले बातिया के बान के ले ङया पर मांनकर फोल पर वांनकर दून के लेगा और हमारे बिच महिला जोड़ चुकी है उनकी अपवाला क्या लगती है उनके लड़के की? यह कहां? क्या हिए बड़ काई घट नादी? आपको मालूम है कैसे क्या हुआ था? हमार आट नस, लिगट रहें, पर दूर्ट नगजने, को पन नगजने आप लगब, हमार वाहता अध्यों गजने, अल्त, पर दूर्ट लगफ, हमार वाहता सह बताते हैं तस्वीरों में आप देख रहे हैं उस लड़के की दादी है और काफी देख लिजे इनकी स्थिति रोते रोते इनका बुरा हल है आज ये तेरसिया गाउं उस लड़के के लिए काफी मतलब दुखी है सब लोग एक ही परिवार की इतने सदस है देख लिजे आप चेहरों में कैसे ये दुखी लोग हैं और इनके अलावा भी यहां को इनको मदद करने वाला नहीं है आज जो इस्थिती यह है हम यहां के प्रसास्निक अधिकारी से आगरे करेंगे चैनल के माध्यम से कि आप इस पर जरूर करवाई करें और जो दोसी पाय जाए उनके उपर कानूनी क करवाई होते हुए उससे दंडित किया जाए तभी इनको नियाय मिलेगा अन्याथा यह मामला जो है अब आगे बढ़ सकता है चुकी यह लोग काफी दुखी है और इनके साथ हाथसा हुआ है कोई इनको सहयोग करने वाला नहीं है बहुत बहुत धन्यवाद